नवसकार दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर से मेरे याई डी जिशेवे चैनल में आज की वीडियो में हम बात करेंगे मंत्रा सिंगल आइरिस डिवाइस के अनबाक्सिंग एन इंस्टेलेशन के बारे में ये एरिस डिवाइस का इंस्टेलेशन मैंने craos Login करने के लिए बनाया है आप यहां पर सोच रहे होंगे कि मैंने Biometrics का क्यों नहीं किया है जो कि CSE से काफ़ी Low Cost में मिल जाता है तो दोस्तो मैंने Biometrics का Iris Scanner CSE से आड़र किया था लेकिन उन में एक इसू यह है कि जब आप उसे आडर करते हैं तो वो डिस्पेस करने में काफी टाइम लग जाता है मेरा एक मैने से ज़्यादा उपर हो चुका है लेकिन अभी तक मेरे पास वो डिवाइस पहुंच नहीं पाया है तोस्तों CSC से जो आडर की जा रही है डिवाइस CSC से हम आडर कर रहे हैं उस क्योंकि कई लोगों ने आडर करने के बाद भी मंत्रा डिवाइस को अडर किया है और इससे काम कर रहे हैं तो आज मैं इस वीडियो के माध्याम से मंत्रा आइरिस स्केनर के इस्टालेशन के बारे में बताऊंगा उसके बाद यूसील को लॉग इन करके दिखाऊंगा तो चलिए वीडियो के स्टार्ट करते हैं स्टार्ट करने से पहले आपसे निवेदेन हैं कि अगर आप तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द कर लें ताकि हमारे आने वाले अपडेट आपको असानी से मिल सके यह मंत्रा का बॉक्स जिस पर लिखा हैं कि हमने फिंगर वाला भी यूज किया है और इसका इंस्टालेशन काफी इजी होता है और हमारे डैसबोर्ट पे योर फ्रेमवर्क को इस रेडी का मैसेज दिख जाता है तो यह आरिस स्केनर चूज करना बेस्ट आपसन होगा आपके लिए तो जैसा कि मैंने यह बॉक् तो यह कि अमारी आरिस ko और स्केनर से डिस्टेन को मेंटेन रखता है कि किदी डिस्टेनस में हमें अपनीारिस को स्केन करना है इस के लावा दोस्तो इस बॉक्स में क्लीनिंग कलाथ और यूजर मैन्योल दिया हूँ है इस डिवाइस को यूज करने से पहले सबसे पहले जो यह डिस्टेंस मीटर है हम इसे डिवाइस के साथ कुछ इस तरह से इस्टाल कर लेते हैं तो इस तरह से हमारा डिवाइस डिस्टेंस मीटर के साथ एटेच हो चुका है और यह वर करने के लिए रेडी है इसका दूसरा सा राइड है जो की USB प्लग इन दिया हुआ है जिसे हम अपने PC लैपटप पर इंसर्ट कर सकते हैं चलिए हम इसका इंस्टालेशन देखते हैं यहां पर आप देख सकती है कि मैंने यूसियल को लागिन करके रखा है और यह जो आयरिस का सिंबल है उस पर रेड़ मार का रहा है क्योंकि यह इस्टाल नहीं है अब हम इसके इंस्टालेशन की प्रोसेस देखेंगे तो सबसे पहले हमें क्रोम ब्राउजर को ओपेन कर लेना है यहाँ पर हमें मंत्रा rd service टाइप करके सर्च कर देना है जो फर्स्ट लिंक है उसे हमें open कर लेना है और इसके बाद जो capture दिया हुआ है उसे इंटर करना है ठीक तरह से capture को इंटर करने के बाद हमें submit पटन पे क्लिक करना है इसके बाद हमारा download वाला पेज मिल जाएगा यहां जो उपर जो software है वो finger biometric के लिए है यहां पर अभी मेरा cursor है वो iris scanner के लिए driver है यहां से हम इसका RD service डाउनलोड कर लेंगे और right side से यह driver डाउनलोड कर लेंगे इसके बाद इसके installation के लिए इसका user manual भी दिया हुआ है अगर आपको installation में कोई problem हो रही है तो आप user manual को download करके उसके instruction को follow करके आसानी से install कर पाएंगे यह हमारी user manual डाउनलोड हो गई है हम इसकी device के installation की पूरी जानकारी देख सकते हैं और during installation होने वाले संभावित error जो हैं उनका solution इससे देख सकते हैं साथ ही इस पर इसका help desk number दिया हुआ है उससे contact कर सकते हैं हमारा device driver और RD service का driver डाउनलोड हो चुका है हमें इसे बारी बारी से mouse से right click करके run as administrator करके install करने ना है झाले कर सकते हैं झाल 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 डिवाइस ड्राइवार इंस्टाल हो चुका है अब मैं यहाँ पर फिनिस पर क्लिक कर देता हूँ इसके बाद मैं अपने आड़ी सर्विस वाले साफ्ट्विवर को भी ठीक इसी तरह से रन एज एड्मिनिस्ट्रेटर करके इंस्टाल कर लेता हूँ नेक्स्ट नेक्स्ट पर क्लिक करना है हमें सिंप्ली और उसके बाद इंस्टाल बटन पर क्लिक करना है हमारा साफ्ट्विवर इस्टाल हो जाएगा तो दोस्तो डिवाइस के लिए हमने दोनों सेटप यानी की आड़ी सर्विस और डिवाइस जाइवर इस्टाल कर लिया है अब हम अपने डिवाइस को प्लागिन करेंगे जैसे ही हम प्लागिन करेंगे तो हमें मैसेज मिलेगा प्लीज वेट वाइल कनवर्टिंग योर डिवाइस टू आधार रजिस्टा डिवाइस यानी हमें इसके बाद इस मैसेज के बाद अपने डिवाइस को निकाल लेना है कि अपने सिस्टम से उसके बाद अगेन आटेज करना है डिवाईस हमारा अटेज हो गया तो या यानि कि हमारी इसके इनल डिवाईस है वह वर्क है पूरी तरह से तयार है अब हम इसे अपने यूसील साफ्टर में हो ह्र कर रहे हैं और हम से यूसील पर लॉगिन कर पाएंगे या नहीं तो चलिए हमारा UCL का software open हो रहा है यहां पर मुझे अपना operator ID इंटर करना है जैसा कि हमारा UCL का software लागिन हो चुका है लागिन करने के बाद सबसे पहले हमें अपनी GPS location को capture करना होता है और उसे save करना होता है अभी हमारे GPS के जो icon है वो red mark है यानि यह inactive state में है जैसे हम start पर click करते हैं थोड़ी देरे बाद यह active हो जाता है और location को search कर लेता है UCL के लिए इस device का installation किस प्रकार से करना है इससे संबंदित वीडियो भी मैंने आलेडी बनाया हुआ है जिसे आप वीडियो के description में देख सकते हैं मारत GPS device active हो चुका है और इसने location को capture कर लिया है आप मुझे इस location को यहाँ पर save कर देना है इसके बाद मैं synchronize operator detail में click करूंगा और operator को sync करने का प्रयास करूंगा जब आपका UCL registered हो जाता है यानि कि L1 प्रक्रिया पूरे होने के 10 या 12 दिन बाद L2 प्रक्रिया भी पूरी हो जाती है तब आपको कुछ इस तरह का आपसान देखने को मिलेगा अगर आप first time UCL पे operator को sync कर रहे हैं जहां पर आपको कुछ detail फिल करनी होगी जैसे कि Center Name में CSC आधार केंडर लिखना है उसके बाद address location में आपको अपने center का पूरा address फिल करना है आपको सिर्फ एक बार फिल करनी होती है यानि कि जब आप सबसे पहले पहली बार operator detail को sync कर रहे होते हैं इसमें आपको अपनी pin code भी फिल करना होगा और white listed for be में आपको true select कर देना है pin code के बाद आपका operator name mobile number already fill हुआ होता है ये सारी detail fill करने के बाद एक बार आप भली बाती चेक कर लेंगे उसके बाद आप ok पे click करेंगे तो capture otp and biometrics का आप सनाएगा इसके बाद आपके register mobile number पर एक otp आ जाता है उसे आपको enter करना है और अपना iris scan करना है जैसे कि मैंने अभी ये device को install किया था आप देख सकते है successfully हमारा iris scan हो चुका है और iris scan करने की बाद अगर हमारा iris match होता है तो कुछ इस तरह से message आता है यानि कि हमने session को login कर लिया है और ये session तब तक work करता रहेगा जब तक हम इसे log out नहीं करते हैं इसके बाद हम life cycle में क्लिक करके online update पे क्लिक करके अपने UCL का work कर सकते हैं यानि कि आधार का अपडेशन का work कर सकते हैं अपडेशन का work करने के लिए सबसे पहले आपको आधार नंबर या enrollment ID जिसका भी आप अपडेशन करना चाहते हैं उसको आपको fill करना होगा उसके बाद पहले आपको residence का आधार इंटर करने के बाद finger को या उसकी यारिस को scan करना होगा उसके बाद operator का biometric scan करना होगा और find आधार पे क्लिक करना होगा इसके बाद अगर उनके फिलहाल अभी जिनका mobile number link है उन्हीं का application UCL पर किया जा रहा है अगर उनकी VID या mobile number link है तो उनका data open हो जाता है और हम इस पर work कर सकते हैं तो दोस्तों कुछ इस तरह से प्रोसेस थी मंत्रा single iris scanner device की इस device को install करने के बाद आप सिंपली आइसमान या डीजी पे में भी ठीक आसानी से काम कर सकते हैं तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर करें अपने दोस्तों के भी सेयर करें और हम झाल झाल